नमस्कार किसान भाइयों, आपका अपना ही चैनल Village Kisan में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये ये परवल का बेल लगा हुआ है। परवल के खेती कैसे किया जाता है वो सब कुछ इस video में देखेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे बेल लगा हुआ है। ये इस तरीका के मचान बनाया जाता है, इस पर चढ़ा करके परवल इसके ऊपर फरता है। किसान भाइयों, आप लोग जानते ही होंगे कि एक सब्जी लगाने के लिए उसका बीज लगाना बहुत ही ज़रूरी होता है। उसी प्रकार से ये जो आप परवल देख रहे हैं, इसका बीज नहीं आता है। इसका जो जड़ होता है, जो परवल का जो बेल होता है, झाड़े जो होता है, उसका जो जड़ होता है वो ज़मीन के अंदर डाला जाता है बीज के जगह पे, तो इसका बेल ऊपर आता है। या नहीं तो इसका जो शाखा होता है, जो बेल निकला होता है, उसको कटिंग करके ऊपर और नीचे से एक जड़ नीचे डाला जाता है, एक ऊपर निकल के पत्ती बन के शाखा बन जाता है। और इसको दो विधि से मैं बताऊंगा कि किस तरीक़ा से इसका खेती किया जाता है। तो एक जो देसी परवल होता है उसका मैं बताऊंगा और दूसरा जो होता है हाइब्रिड का परवल उसका बताऊंगा। तो आप इस तरीके से मचान बना सकते हैं लक्कड़ का। देखिए किस तरीके से बना हुआ है। तो ज़मीन से चार पाँच फीट ऊपर एक मचान बनाएं जिसके ऊपर ये बेल उसके ऊपर चल सके और जहाँ तक इसकी लंबाई और दूरी रखेंगे वहाँ तक ये बेल जाती है और सब्जी इस पर जो परवल होता है वो फरता है। तो देख सकते हैं परवल कहीं कहीं फड़ा भी है। तो इस तरीके से आप पूरे बेल को चौड़ाई में और लंबाई में पूरे फैला करके मचान के ऊपर और वहाँ से परवल उत्पादन आप कर सकते हैं और परवल ले सकते हैं। तो इस तरीक़ा से आप परवल के ये मचान वाला जो खेती होता है, इस तरीके से जो झांखा लगा करके इसे मचान बोलते हैं, इस तरीके से बना करके आप परवल ले सकते हैं। तो देख रहे होंगे कि परवल कितना अच्छा निकला हुआ है, परवल लगना स्टार्ट हो गया है। तो रोपने के जो महीना होता है ये फरवरी के महीने में इसको जड़ जो है वो ज़मीन के अंदर बीज के तौर पे डाला जाता है। और कीटनाशक दवा आप देख रहे हैं, ये अगर पत्तियां आपको जाले टाइप का दे रहा हो या उस पर कीड़ा बैठ रहा हो तो दो लीटर पानी में एक एम एल दवा डाल करके अच्छी तरीके से और स्प्रे करें। तो देख रहे होंगे आप कि कितना अच्छा से ये परवल सब फड़ा हुआ है। तो फरवरी के महीने में जैसे आप लगाएंगे, जनवरी के लास्ट या फरवरी स्टार्टिंग से लेकर के मार्च तक भी आप लगा सकते हैं। उसके बाद जून से आपका जो परवल है सब्जी निकलना स्टार्ट होता है। तो ये जो आप परवल अभी आप देख रहे हैं ये देसी परवल है। इससे पहले जो आप देख रहे थे वो हाइब्रिड के था, ये देसी नस्ल का परवल है। तो देखिए कितना अच्छा परवल लग रहा है। और परवल का बेल जो होता है, झाड़ी आप एक बार लगा देते हैं तो ढाई से तीन साल तक ये एक बेल जो है वो आपको सब्जी देती रहेगी। तो देख ले कि किस हिसाब से आपको कितना पेड़ लगाना है और कितना पैदावार लेना है, उस हिसाब से अपना परवल के खेती करने के लिए उतना पेड़ जो होता, झाड़ जो होता है इसका बेल वो लगा सकते हैं। तो ये देसी परवल था। अब ये जो परवल देख रहे हैं कि चारों साइड से बॉर्डर दिया गया हुआ है और उसके ऊपर इसको बेल को लगाया गया हुआ है। तो ये जो है हाइब्रिड का वो परवल है। तो इसका भी जो देख रहे हैं कि बतिया जो है छोटे-छोटे जो होता है, फूल भी आ चुका है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। और इसका जड़ें जो है वो नीचे यहाँ से स्टार्टिंग हुआ है और इसका एक ब्रांच निकल करके इधर भी लेफ्ट साइड को आया हुआ है। तो और बाकी इधर का राइट साइड में जो है इधर निकला हुआ है। तो एक बतिया फरा हुआ है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ इधर ले आकर के। ये हाइब्रिड का जो परवल का जड़े है वो लगाया था, तो देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये भी अब देख रहे हैं कि फरना स्टार्ट हो चुका है। तो आप चाहे तो कटघेरा टाइप का ऐसे खड़ा करके, दूसरा तरीका ये है, इस तरीका से खेती करें या पहला तरीका मचान।